यह है vividh Bharati.
Patravali में सुनिए श्रोताओं के पत्र और उनके उत्तर।
सभी सुनने वालों को अमरकांत
और रेणु चतुर्वेदी का नमस्कार।
नमस्कार।
और रंगों का त्योहार दस्तक दे रहा है तो ढेर सारे रंग बिरंगे खतों के साथ हाजिर हैं हम।
बिल्कुल।
और इसके साथ ये त्योहार ऐसा है अमरकांत जी कि कुछ इसमें सावधानियाँ भी रखनी पड़ती हैं।
जी। जी, पहले से जो सावधानियाँ चली आ रही हैं रेणु जी, वो तो रखनी ही हैं। जैसे कि भाई आपके रंगों से किसी को कोई परेशानी ना हो, पानी का आप गलत इस्तेमाल ना करें, आप किसी और की भावनाओं को ना आहत करें, ये सारी चीज़ें तो हैं ही, लेकिन इस बार कुछ एक अलग सावधानी भी है।
जी। जी हाँ। सतर्कता की ज़रूरत। तो देखिए ये तो मतलब हमारा पूरा देश यूँ कहें कि विश्व जान रहा है कि हम सब कोरोना वायरस की चपेट में हैं। पूरी तरह से तो नहीं कह सकते लेकिन हाँ हमें सतर्क रहने की ज़रूरत है और बराबर कहते हैं ना prevention is better than cure तो ये इस पर भी लागू होती है बात।
जी। और इस संबंध में रेणु जी, लेकिन vividh Bharati ने अपने सामाजिक दायित्व को निभाते हुए हमने पहले ही कोरोना के संबंध में विशेषज्ञ को बुलाकर उनसे बातचीत करके उस कार्यक्रम को प्रसारित किया।
जी।
और आप भी कुछ इसमें कहें, लेकिन उससे पहले उस कार्यक्रम के संबंध में जो पत्र हमारे पास आए हैं श्रोताओं के, जिसके लिए बहुत धन्यवाद vividh Bharati को देते हुए अरविंद कुमार देशमुख साहब हैं अमरावती के।
जी जी।
इसमें इनका यही कहना है कि देखिए कुदरत का क्या करिश्मा है। हम पहले झाड़, खेती, इनको इस तरह के फव्वारे लगाते थे कि जिससे जो रासायनिक दवाइयाँ डाला करते थे कि कीड़े ना लगें, वो ना हो, लेकिन आज स्थिति यह आ गई कि मनुष्यों के ऊपर इस तरह के फव्वारे डाले जा रहे हैं जो कि वो टीवी पे देखते हैं।
जी। जी जी।
और इसके लिए इन्होंने ये भी कहा कि vividh Bharati ने अपना दायित्व पूरा करते हुए एक कार्यक्रम प्रसारित किया। डॉक्टर मंगेश तिवस्कर जी को आपने बुलाया और राजेंद्र त्रिपाठी जी ने जो उनसे बातचीत की वो इनको बहुत अच्छी लगी।
जी। जी हाँ।
आप विस्तार से जवाब दीजिएगा, मैं उससे पहले एक और पत्र पढ़ दूं। बोरिंदा पाटन छत्तीसगढ़ के प्रेमलाल यादव साहब ने भी इस कार्यक्रम की बहुत तारीफ की है और ये बताया कि किस तरह से संक्रमण हो सकता है, किस तरह के आपको बचाव करने चाहिए। इसके लिए vividh Bharati को बहुत बहुत धन्यवाद दिया है। एक और भी पत्र मेरे हाथ में है जो हमारे एक श्रोता हैं, मोहल्ला कबीरपुर जिला भागलपुर के हमारे ये श्रोता हैं, शाह आलम साहब हैं, देश प्रेमी इनका तखल्लुस है और आरटीआई एक्टिविस्ट हैं ये, तो बहुत काम करते हैं।
जी। जी हाँ पर्यावरण संरक्षण में भी बहुत काम करते हैं आप जी।
तो इन, इन्होंने इस कार्यक्रम की तारीफ की है, साथ में कुछ और भी कहा है, वो मैं आगे पढ़ूँगा।
उससे पहले अरविंद कुमार जी, प्रेमलाल जी और शाह आलम जी बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने कार्यक्रम को सुना। डॉक्टर मंगेश जी ने जो बताया और हम इसका पुनः प्रसारण भी करेंगे और अलग तरह से भी हम इसकी जानकारी देंगे। हम तो लोक सेवा प्रसारक हैं और हमारी ज़िम्मेदारी है और हम आपकी भावनाओं का भी ध्यान रखते हैं, आपकी सेहत का भी ख्याल रखते हैं श्रोताओं। और अमरकांत जी ने कहा कि सतर्क रहना ज़रूरी है, तो आप सब जानते हैं कि बार बार अपने हाथ को धोएं, साबुन से धोएं, साफ सफाई का ख्याल रखें। और जानकारी आपके पास तो है ही कि स्पर्श से ये फैलता है, तो ध्यान रखें कि हाथ न मिलाएं। जो हमारी संस्कृति है, यानी कि हम हाथ जोड़कर नमस्कार करते हैं, उसको पुनः शुरू कर लें तो अच्छा रहेगा। बाजार का खाना न खाएं, कोशिश करें जहां तक हो सके तो साफ सुथरा खाना खाएं, साफ सफाई से रहें। अगर कफ आ रहा है या छींक आ रही है तो मुंह पर रुमाल रख लें और इसी तरह से सामने वाले को आ रही है आप भी उससे दूरी बनाकर रखें। यानी कि कुल मिलाकर आप अपनी सेहत का ख्याल रखें और सामने वाले की भी सेहत का ख्याल रखें। इसके साथ ही अपनी सेहत का इस तरह से भी ख्याल रखें कि कोई और बीमारी ना आए, क्योंकि जब शरीर कमजोर होता है तो इस तरह के वायरस जल्दी आक्रमण करते हैं और हम उसकी चपेट में बहुत जल्दी आ जाते हैं। तो अपने शरीर को स्वस्थ रखें।
जी, जैसे मैंने कहा था कि शाह आलम जी ने कुछ और भी लिखा है।
जी हाँ।
शाह आलम जी ने अपने पत्र में आगे लिखा है कि आप बड़ी मशक्कत के साथ एक विशेषज्ञ डॉक्टर को स्टूडियो तक लाते हैं, उनसे बातचीत करते हैं और बड़ी काम की बातें हम तक पहुंचाते हैं, लेकिन कई बार गाने बहुत अधिक सुनवा देते हैं या उनका ड्यूरेशन जो होता है वो ज़्यादा होता है, या जो बातचीत कर रहा है वो सही तरीके से सवाल नहीं पूछता है। यानी कई बार ये होता है कि कुछ ऐसे सवाल होते हैं जिनका सीधा सीधा शायद कोई संबंध ना हो। तो इस बारे में इनका कहना है कि अगर इस पर थोड़ा सा और कार्यक्रम शुरू आप जब इंटरव्यू कर रहे हैं तो उससे पहले थोड़ी और एक्सरसाइज कर लें आप तो ज़्यादा बेहतर होगा।
बहुत अच्छी तरह से आपने बात को अपनी कहा और सिर्फ ये आपकी बात नहीं है, हम भी इससे इत्तेफाक रखते हैं और हम इस बात का ख्याल रखेंगे। इसी संदर्भ में अमरकांत जी एक बात और हम बताना चाहते हैं, जैसे इन्होंने खुद लिखा है कि बहुत मशक्कत से हम किसी विशेषज्ञ को बुलाते हैं, इसीलिए जब कोई खास विषय की फरमाइश आती है तो उसमें थोड़ा सा वक्त लग जाता है हमको। जैसे किसी खास बीमारी के बारे में हमारे श्रोता लिखकर भेजते हैं ना कि इस बीमारी के बारे में बताएं, तो उसमें थोड़ा समय इसीलिए लग जाता है क्योंकि उस विषय के विशेषज्ञ को मिलना और उन्हें यहाँ तक लाना सचमुच मुश्किल तो होती है, थोड़ी हमें ज्यादा एक्सरसाइज करनी पड़ती है।
अब एक पत्र मेरे हाथ में है, राजा राम नगर देवास के हमारे श्रोता हैं राजू अग्रवाल, राकेश अग्रवाल और शांति महाजन।
जी।
पहले तो इन्होंने तारीफ लिखी है उस कार्यक्रम की जो डॉक्टर वेद थापर से हमारे यहाँ से बातचीत प्रसारित हुई थी।
जी हाँ, आपने बातचीत की थी। जी।
जी, वो इनको बहुत ही अच्छा लगा। इनका कहना है कि डॉक्टर वेद थापर ने जो बातें की वो सचमुच बहुत अच्छी थी और सामाजिक सरोकार से जुड़ी हुई बातें थी। इसके अलावा इनका कहना है कि आप गायक कलाकार कमलेश अवस्थी और नरेंद्र चंचल पर कार्यक्रम प्रसारित करें। विशेष रूप से इन्होंने एक बात लिखी है कि पिछले कई दिनों से आप मोबाइल पर रेडियो सुनने की बात को बहुत ज्यादा तूल दे रहे हैं। क्या आप रेडियो पर vividh Bharati का प्रसारण बंद करने वाले हैं?
<laughs> नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। हम यही कह सकते हैं कि जो चीज़ भी बाजार में आती है, जाहिर है कि हम उसकी जानकारी सिर्फ देना चाहते हैं कि ये कहीं भी और कभी भी आप सुन सकते हैं। तो vividh Bharati से आपको इतनी मोहब्बत है तो हम इस बात की आपको सिर्फ जानकारी देते हैं कि आप इसको अपने साथ जो फोन है उसमें सुन सकते हैं। के लिए ये बाध्यता नहीं होगी कि आप जब घर में बैठे ट्रांजिस्टर ऑन करें तभी आप सुनेंगे। सिर्फ इसलिए इतनी सी जानकारी देने की हमारी मंशा है और कुछ भी नहीं है। तो इसी तरह से सुनते रहिए। और राजू राकेश शांति जी बहुत बहुत धन्यवाद आपने लिखा। और कोरोना वायरस की बात चल रही थी अमरकांत जी, तो एक बात और हम श्रोताओं से कहना चाहते हैं कि बहुत तरह की अफवाहें भी फैलती हैं जब भी इस तरीके की समस्या आती है या किसी भी तरह की समस्या आती है, तो कृपया अफवाहों से बचें। कोई भी जानकारी अगर आपको मिलती है तो उसकी सही यानी कि उसकी जो तथ्यता को समझें, वो प्रमाणिक है कि नहीं है, तभी किसी और को बताएं। ऐसा नहीं कि हमने कुछ भी सुन लिया और सबको बताना शुरू कर दिया। तो एक घबराहट को जो माहौल समाज में बन जाता है, कृपया उसको संभालना, उसको रोकना हम सब की जिम्मेदारी है। तो एक सामाजिक सरोकार की बात है।
अब कुछ दो या तीन हाँ, ये तीन पत्र मेरे हाथ में हैं। सविता जैन, मोना जैन, शिवानी जैन, इनका पत्र है।
जी,
साथ ही प्रदीप जैन, इनका पत्र है। और ये सिमगा छत्तीसगढ़ से ही आए हैं ये पत्र।
जी,
और इन तीनों पत्रों में विविधा कार्यक्रम के बारे में लिखा हुआ है। खासतौर से 21 और 14 फरवरी को जो विविधा कार्यक्रम हमारे यहाँ से प्रसारित हुए, उसमें जो भी सामग्री गई उन सभी के बारे में लिखा हुआ है।
यानी कि कुल मिलाकर आपको विविधा कार्यक्रम बहुत अच्छा लगा। जाहिर है कि उसमें बहुत पुरानी रिकॉर्डिंग्स भी हम लेकर आते हैं, जैसा मौसम होता है, जैसा समय होता है, उसके आधार पर ही ये कार्यक्रम बनता है। और फरवरी महीना हमें लगता है अमरकांत जी के अपने आप में बहुत विशिष्ट स्थान रखता है। बसंत का मौसम होता है, उसी में वैलेंटाइन डे पड़ता है और अब तो रंगों का त्यौहार भी आ ही गया है, तो एक अच्छा सा माहौल बन जाता है, तो सब कुछ अच्छा लगता है। और आपने खत लिखा <laughs> और इसके साथ जब हमारे श्रोता पत्र लिखते हैं तो ये जो पत्रों की बौछार होती है वो भी बहुत अच्छी लगती है।
हाँ, फरवरी से ही रंग बरसने लगते हैं।
तो सबको बहुत बहुत धन्यवाद। सविता जी, प्रदीप जी, आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद।
जी रेणु जी, एक पत्र मेरे हाथ में ये है, जयंत कुमार दास साहब हैं, बेलवा कटियार के हमारे ये श्रोता हैं और इन्होंने हमारे यहाँ से प्रसारित होने वाले कार्यक्रम आज के फनकार में अदाकारा निम्मी पर केंद्रित कार्यक्रम सुना, जो कि इनको बहुत पसंद आया।
जी। जी। जी।
चूंकि ये गुजरे जमाने की मशहूर और मारूफ अदाकारा रही हैं और इनका कहना है कि न सिर्फ मैं, मेरे चाचा जी निम्मी के जबरदस्त फैन रहे हैं और हैं, और मुझे भी उनकी फिल्में बेहद पसंद है। आपके यहाँ से जो ये कार्यक्रम प्रसारित किया गया वो बहुत बहुत पसंद आया और बहुत खूबसूरत अंदाज में ये कार्यक्रम प्रस्तुत किया।
जी।
अब मेरी आपसे गुजारिश है कि अजीत, महिपाल, जयराज और रंजन, ये जो अदाकार हैं, इन पर भी जल्द से जल्द कार्यक्रम बनाकर आप हमें सुनवाइए।
जयंत जी, हाँ जयंत जी बहुत बहुत धन्यवाद। आप सुनते हैं कार्यक्रम, आपके चाचा जी को भी कार्यक्रम बहुत अच्छा लगता है। बहुत बहुत धन्यवाद। यूँ ही vividh Bharati सुनते रहिए और बराबर सुनते रहिए, तो ज़ाहिर है कि आपकी फरमाइश बहुत जल्द ही पूरी हो जाएगी।
अब मेरे हाथ में जो पत्र है वो पैठण से आया है, बाबा साहेब सरगर का है।
जी।
इन्हें हमारे यहाँ से प्रसारित होने वाले सभी कार्यक्रम अच्छे लगते हैं, बड़ी कोई इनको शिकायत नहीं है, लेकिन इन्हें थोड़ा सा आश्चर्य हुआ जब महाशिवरात्रि के दिन उन्होंने पूरे दिन हमारा प्रसारण सुना।
जी।
इनका कहना है कि एक भी गाना शिवरात्रि से जुड़ा नहीं था, और मैं इसलिए कह रहा हूं, ये शिकायत कर रहा हूं कि मैं बड़ा चौंक गया, मुझे बड़ा आश्चर्य हुआ, क्योंकि vividh Bharati से ऐसा पहले कभी नहीं हुआ।
सरगर जी, आपने पूरे दिन कार्यक्रम सुना शिवरात्रि के दिन, और अमरकांत जी भूले बिसरे गीत में हमने बजाया है और शाम को भी हमने बजाया है, और निर्माण के समय हम इन सब चीज़ों का बहुत ध्यान रखते हैं। हो सकता है आपने न सुना हो, लेकिन फिर भी अगर आपने कहा है, जाहिर है हमारे श्रोता इतने संवेदनशील हैं और इतने मतलब मोहब्बत करते हैं, शिद्दत से कार्यक्रम को सुनते हैं, तो हम इस बात को देखते हैं कि क्या हुआ है।
हाँ, अब रेणु जी, एक पत्र मेरे हाथ में बोस कॉलोनी जबलपुर के राम मेघजानी, राजू, अक्षय और तनुज का है।
जी।
इनको इस बात से बड़ी कोफ्त है कि एक ही शहर के कई बार दस दस पत्र Patravali में या अन्य फरमाइशी प्रोग्रामों में शामिल होते हैं, और खासतौर से इन्हें Patravali से ज्यादा शिकायत है।
से शिकायत है।
और कहते हैं कि इतने बड़े महानगर मुंबई में हमारे एक पत्र को जगह नहीं मिलती है। और इनका ये भी कहना है कि कई बार Patravali का प्रसारण इनके शहर से नहीं होता। अब पता नहीं ये, हाँ, कुछ इस तरह से इन्होंने लिखा है कि हमें समझ में नहीं आता कि ये सेवा हमारे शहर से बंद है क्या,
अच्छा, नहीं, ये तो अन्य किसी शहर से भी इस तरह की शिकायत आई है अमरकांत जी। तनुज अक्षय जी, आप सबको हम बताना चाहते हैं, कुछ जब प्रायोजित कार्यक्रम या खास कार्यक्रम आता है तो हमारे जो स्थानीय केंद्र है, जैसे कि आपका जबलपुर है, तो वो इस तरह से कुछ स्वतंत्रता ले लेते हैं, आज़ादी ले लेते हैं और उसका लाभ उठा लेते हैं, कर लेते हैं, लेकिन ऐसा होना नहीं चाहिए।
डिवीजन कर देता होगा।
फिर भी कुछ विशेष अवसर रहा होगा तभी ऐसा हुआ होगा। और किसी मतलब अब ये भी हो गया कि हम <laughs> एक शहर के बहुत सारे लोगों का हम नाम ना लें। अरे भाई श्रोताओं, आप इस तरह से कार्यक्रम सुनते रहिए और ये छोटी छोटी चीज़ों के बारे में हमें लगता है कि आ, हमारा ध्यान देना बड़ा मुश्किल है। तो अब इस तरह की बातें तो हमारे पास पत्र आता है तो हम बस देखते हैं कि हमारे जो श्रोता है उनका नाम न शामिल हो बार बार। अब शहर, प्रदेश और देश की बात जो है उन सबको छोड़ दिया जाए तो बेहतर है, यानी कि हम अपने को सीमाओं में न बांधें।
जी। राम मेघजानी जी का जो नाम है रेणु जी, ये एसएमएस के बहाने वीबीएस के तराने प्रोग्राम में बराबर आता है और कई बार हमने मनचाहे गीत कार्यक्रम में भी शामिल किया है।
जी, बराबर आता है। जी हाँ। तो अमरकांत जी, इनकी तो शिकायत ही नहीं है कि इनका नाम नहीं आता है, बल्कि इनकी शिकायत तो ये है कि एक शहर के बहुत सारे लोगों का आप पत्र ले, ले पत्र ले लेते हैं। और बात सही है, अमरकांत जी इस, ही इस बात का जवाब देंगे।
<laughs> नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, हम शहर देखकर तो पत्र उठाते नहीं हैं। <laughs> अब अगर ये बात है कि हम क्या देखकर पत्र उठाते हैं, शहर का नाम या श्रोता का नाम, तो बड़ी मुश्किल हो जाएगी फिलहाल।
नहीं नहीं, मुश्किल तो बिल्कुल नहीं होगी, क्योंकि पत्र रखते हम क्या देख कर हैं ये तो हम सब जानते हैं, यानी कि घड़ी देखकर हम पत्र रख देते हैं अब।
लेकिन जी, तो फिलहाल घड़ी हमसे कह रही है कि अब अगर कुछ पत्र बचे हैं तो अगली Patravali के लिए उन्हें समेट लीजिए और अपने सभी श्रोताओं से कहिए अमरकांत
और रेणु चतुर्वेदी को दीजिए इजाजत। नमस्कार।
नमस्कार।
Patravali में श्रोता सुन रहे थे अपने पत्रों के उत्तर।